कि हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो यूट्व चैनल अभी हम लोग यहां पे लार्सन्ट वर्बो लिम्टेट के अनलेसिस करें और इसमें देखेंगे कल के दिन 24 आप चैन को यह कि इस तरीके से प्रैस एक्षिन पैटन दिखाएगा इसका इंपर्टन लेवल्स क्या रहने वा में और अज दिन का जो केंडल इन ररा यहां को बढ़िए ₹च को नजर आरहा है तो अगर यह किसी सिनारियो में ठीक है यह चैनल के गर्लो यहां पाछा 말क मरी 525 के आसपास का है तो हम लोग को एक अच्छा फॉल मतलब 3500 का टच देखने के बाद 3400 का लेवली सेयर के अंतर देखने को मिल सकता है ऐसा मैं क्यूं कह रहा हूं तो इसके लिए हम लोग वीकली टाइम प्रेम पर जाएंगे और यहां पर चीजे देखेंगे वीकली टाइम हम लोग इसके बाद expected था लेकिन इसका high break नहीं हुआ तो वो activate नहीं हुआ तो हमारा उकर कर टारगेट एक्टिवेट नहीं हुआ लेकिन यहां पर लग रहा है इसका low break होगा और अगर इसका low break होता है तो पहला halt पाइट जैसा कि हमने बात किया 3500 के आस-पास है यूंकि य इक आउट लेवल है प्लस यहाँ पर बारबर यह support ले रहा था यहां पर बारबर जब्सक्राइब हो रहे देने कोशिस यह रहे हैं जो है यहांसा यहाँ से बाद नीचे आ थे आनाम से आ सकता है लेखेंगे यह हैं से जब से momentum स्टार्ट किया है तो फिर 2020 के बाद ठीक है अपरिल में के बाद तब से यह बहुत यह अच्छे से उपर कि मोमेंटम किया और बहुत ज्यादा वीकली टाइम प्रेम पे कहीं करेक्शन नहीं है यहां पर मैं यह कहना साथ हूं कि अगर एम पैटन ढूने की उपर की और कोशिश करेंगे तो हम लोगों कह सिनारियों क्रिएट होता है तो ये नेक्स्ट अपने जो लास्ट डिकाउट लेवल उसके आसपास की टॉर्ट करेगा जो भी ट्रीटु स्वाइव हो सकता एक दो वीक के बाद यहां पर यहां देखने को मिल जाए ले ताइम पर पर चलते हैं और आ ओपर नीचे के जो ले का अगर यहां पे 3523 का breakdown होता है तो हम लोगों को 3500 का target देखने को मिल सकता है and this is the point जहां पे इसको थोड़ा सा rest ले लेना चाहिए क्योंकि अच्छे तीन दिनों से selling चल रही होगी नीचे support होगा और यहां पे थोड़ा strong चाहर है उसके checker में यहां पे हम लोगों को लग रहा है कि तब तक नहीं करेंगे जब तक यहां पर यह जो लगा हुआ है यह ब्रेक में हो जाए तब तक हम लोग ऊपर की बात नहीं करेंगे 15 में टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं तो 15 में टाइम फ्रेम पे एक सी हम लोगो क्लियर होगा कि तिन चार दिन दो दिन से जैसे गिरावट हो रही है तो आज के दिन मन में फॉल हुआ है जिस तरीके सी मुमेंटम हुआ था उसी तरीके से फेड हो गया राइट अभी फेड होने के बाद जैसा कि मैंने बात किया यह जो लेवल है 3525 के आसपास वाला यह इंपर्टन लेवल है तो यहां से बाउंस बैक देनी के प्रब्लिटी है और लास्टली 35100 के आसपास से तो यह पूरा का और क्या है एक support zone आभी पूर्ड जोन में आ रहा है वक्ता है support zone में क्या होता है support zone में यहापे यह जो बेच रह ऑप करेंगे प्लस यहां से प्राइस सेक्षिन पार्न कैसा बनता है अगर कल के दिन यहां पर हम लोग को कोई भी रिवर्सल दिखता है जो कि बहुत तेजी से गिर रहा है तो एक प्लानिंग है दिख सकता है क्योंकि अगर यह टेंड लाइन को जाके फिट से इस तरीके से रिजेक्ट करके नीचे की वा